मिट्टी से बने नन्दी,चुकिया व पोरा से सजने लगा बाजार। जिले में पोला त्यौहार को लेकर लोगों में भारी उत्साह नजर आ रहा है। पोला त्यौहार कृषि कार्यों में पशुधन की महत्ता को प्रदर्शित करने वाला त्यौहार है। पोला त्यौहार के पहले बाजार में रौनक साफ दिखाई दे रही है। खासकर जिला मुख्यालय में जगह जगह मिट्टी और लकड़ी से बने नन्दी बैल, बच्चों के खेलने और पूजा करने वाले पोला सामान बाजार में बिकने लगे हैं। कुम्हार फैंसी व लकड़ी व मिट्टी से बने बैलों के अलावा चुकिया पोरा भी बाजार में लेकर पहुंचे। कुम्हार ने बताया कि पोला पर्व की तैयारी डेढ़ महीने पहले से करते हैं। इसमें पोला के तहत नन्दी बैल, घड़ा, चूल्हा, कमंडल, बाल्टी, जांता व अन्य खिलौने व बर्तन बनाए गए। पोला बनाने के बाद इसे सुखाकर पकाने के लिए अलग से भट्टी का इंतजाम करना पड़ता है, जिसमें काफ़ी सावधानी बरतनी पड़ती है। इस साल इनके दामों में बढ़ोतरी हुई है। वर्तमान में मिट्टी से बने जोड़ी बैलों की कीमत पचास से अस्सी रुपये है। कड़ी मेहनत के बावजूद उचित मूल्य नहीं मिल पा रहा है। शहरों की अपेक्षा ग्रामीण क्षेत्रों में इन सामानों की बिक्री अधिक मात्रा में होती है। आधुनिक युग में लोग परंपरागत त्योहारों को भूलते जा रहे हैं। पोला पर्व में सिर्फ पूजा अर्चना करने के लिए बैल व पोला की खरीदारी की जाती है। स्थानीय बाजारों में लकड़ी के कारीगरों द्वारा बनाए गए फैंसी बैल के बिकने से पोला पर्व का व्यवसाय मंदा होता जा रहा है।